कि इस पर एक बार साउंड सुन सकते हैं कि यह मतलब हर नहीं मारना चाहिए कोई चीज को बिल्कुल सब्सक्राइब चाचा मेरे को फून की कहा है आज पूरा अंगुरी में नाकोक में घरता जाता था नहीं है उससे बीमारी करता मेरा तीन साल का बहुत अच्छा था जाएगा किसी सौर्स आये या डारेट आगे थे नहीं थोड़ा पढ़ने लिखने वाला काम है थिया है चोटा सब्सक्राइब कुछ भी नहीं के लिए जो पुरानी सफारी में भी आता था काथी कास्ना क्या वात है मतलब यह सेंसर सिस्टम दे रखें है वार के लो काई सबसे प्रोफाइल देखो कितना खुबसूरत और कितना जबर्दस यह ट्रक लग रहा है वोल्वों के मैं लगभग सारे ट्रक्स आपको बता दी हैं जो इंडिया में चलते हैं लगभग मतलब लेकिन यह वाला जो है आपने देखोगा 52400 वगयरा जो आता है सबसे पहले मैं बता दूं जैसे यह आप यहां देखेंगे तो यह है वोल्वों का FM और इधार इसका नंबा लिखा हु डीजल इंजा ने तो होगे पावर रही है 500 HP के इसमें पावर आती है 2500 अनम का टॉर्क मतलब समझे जितना जाधा टॉर्क गाड़ी में होता उत्ता जाधा उसकी खीचने की शमता जाधा होती है जाहिरती बात यह खीचता भी 200-300 तैन है तो उसे इसका टॉक दे रहा है 14 स् इसका सिर्फ इतना वेट जैसे एक दो तीन चार पांचे साथ 10 टायर जो मतलब आगे आगे इतने कई जो वेट है पचपन हजार कीजी इसका ग्रॉस वीकल वेट स्लीपर कैबिन है अपा लगी देख सकते हैं हाईड्रोलिक पिल्टेबल कैबिन हैं हैवी डूटी कितने खुबसूरत भाई नीचे टाइप दे रखा है उपर यहां पर टन इनिगेटर दे रहा है यह भी कवर्ड है मौडिफाइड इसमें कुछ भी नहीं रहता है और वाल्व की बेजिंग कितने खुबसूरत लग रही है इस टाइप की वाल्व की बैजिंग दे रखी है तो यह तो कुछ ऐसी इसकी फ्रंट प्रोफाइल और अगर उपर से आप देखेंगे तो वहां पर दो साइरेंट टाइप लगे हैं जो लाइट जलती होगे ऊपर रूफ रेल टाइप कुछ लगा हुआ है आगे कावर है यह भी काफी खुबसूरत लग रहा है यह तो यह अगर वोल्व की जो कॉलिटी है उसकी तो मैं हमेशा बोलता हूं कि वर्ल्ल की सबसे सेफेस्ट कार आती है वोल्व की तो यह तो ट्रक है बड़ा खुबसूरत बनाया हुआ है देखिए अब यह एक्जोस्ट है इसका यह इसका एट ब्लू टैंक है आप यह देखेंगे त और यह कवरिंग देखिए कितनी अच्छी रेफ्लेक्टर बगेरा यहां पर लगे हुए हैं इसमें टार सेक्शन भी बड़े जबरदस्त हैं पीछे से दिखाएंजी देखिए जाबी तो हर इसमें कुछ रखा नहीं है लेकिन यह थाइस हो तो तीन सुटन वजन ले आ सकत करता चुके हैं यह सब कैसे ओपरेट होता है मैंटेल होता है इधर थोड़ा चलता है कि यह जब यह दिवागेरा रखे हुए हैं इसे कभी कोई माल रखा रहता तो उससे तारवार हटातें तो ऐसा बना रहता है बाकि यह पूरा ही है यह उपर का किचिन एक हैं कि आपका एक पर आपने इसमें यहां पर भढ़ते हैं क्योंकि पूरा मेंटेंड रहा है क्योंकि बड़ा सारा ज़नी खीछता है सुगरीम भाई सतेंदर भाई फड़ा नाम में याद कलनों आधे उतुरी में अंधर से पाठी बैच्ट आप यहां पर यहां पर डिजर्ट लगाओ आय प्रेशन टैंक है सेम उधर की वाली प्रोफाइल है इसकी उधर की को गेट ओपनिंग काफी हुज है गेट देखें यहां पर आप अंदर लाइट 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 क्या होता है यह जो कितने जबदस सबसे ज़्यादा चड़ना है इसका फिंगर लाइट फिंगर लाइट क्य क्या बात कर रहा है यह लगा दिया और वह मतलब अपस लगा बंद हो जाएगा क्या बात है मतलब यह सेंसर सिस्टम दे रखें वारी काफी अफडेट ट्रक रहता वाई यह और यह इसके एसी वेंट एक चीज़ में देख रहा था यह क्या है वाई यह अच्छा एसी का हव विंडो डाइश वोट देखिए नहीं है बिल्कुल मतलब अटोमेटिक है और क्या बात है रिवास न्यूट्रल से एक बस मैं रहें एक कलच भी नहीं है इसमें कुछ भी नहीं है अलिए इसलेटर है इसलेटर है वाव आई मतलब एक डीसेंट चीज़ आपको देखने को मि नीचे स्पेस दे रखा है 12 वोल्ड का पावर सॉकेट यहां पर यूएसबी चार्जिंग और यह सिगरेट वगरा जलाने के लिए हैं स्मोकिंग इस इंजिरियस टु है लेकिन फिर भी दे रखा यह कि अमर्जेंसी बटानों यहां पर कितने सारी चीज़े दे रखिए सब यहां क्या होगा भाई इसमें का है मतलब कर इसे का हो गया लाइट का हो गया एक्सल को गया पार्किंग नहीं है उसको मतलब को इसे की गाड़ी गर रूप कट कर दिये तो अटोमेटिक बंद हो जाएगा इसको भी तेंगे अच्छा कुछ देरी के बाद अपने अपने वर्दस्त होती है और उपर देखिए यहां पर 12 स्टो इस टॉरेंज दे रहा बड़ा ही अच्छा खुलता यहां पर स्टोरेज है यहां पर अच्छा यहां यहां ब्लब सकता है यहां निकल सकता पीछे आराम से एक इंसान सो सकता है वहाँ पर भी स्टेरिंग दिखाता हूं मैं आपको आप तो बेठी है यह इसका स्टेरिंग कितना खुब्सूरत स्टेरिंग है यह थोड़ा का एक बार स्टूर्ण करिया ने स्क्रीन दिखेजिए अरे वाँ परदा भी लग जाता है इस स्ट्रीन देखेंगे आप तो यह है पूरी दर भी कंजिए सकते हो इसको क्या वात है आप हां बड़ी मतलब यह तो फुल फेसिलीडियो अलेट रहे हैं ऐसे नहीं जाएगा एसे नहीं जाएगा कैसे जाएगा एक बार वहां से आपने नहीं है बड़ अच्छा लगाई है अरे क्या वात है बड़ा इसको चलाने में बड़ा मजा आता है कैसे चलता है बहुत लोग सोचते हैं इसको चलाने के लिए सबको नहीं सपना पूर इसमें आपको गेर वेर भी नहीं लगाना है इधर करके इधर अटोमेटिक डाल देगा इधर पाइलिट गाड़ी है तो ऑजला देश्ण ह incremental पर पड़िशाद्य में मैं चलाते हुं आप यह गेर वाली हम जांतरा चैनल मतलब इसमें क्या करना है मैं थोड़ा रिखने वाला काम है तहित बटम बटम दीया इसमें सब इसमें साञ होता है वाले जो ट्रक होते हैं इन में बागे ट्रक से रोडल बहुत अच्छी होती है यह बहुत सुभीदा वाली गाड़ी है हां यह गाड़ी मलब फोर भी लारगाई है मंगर इसको चलाना आसान नहीं है बोलना है कठिम लेकिन इसमें पाम बितित के असाली से मिलता नहीं है ना शायद मैंने मिलता है यह आपको दो महीने तीन महीने ट्रेनिंग भी करना अब इसका भी काम सीख रहा है पीछे का काम तो सीख लिया पीछे के काम में ऑपरेटिंग मतला पीछे ताला कटता है वह उधर से भी श्टेरिंग करता है तो आपके जो उस्ताद हों तो काफी पुराने होंगे क्योंकि मैं बता तुम आप लोग को कि इसमें जो सेलरी कम से पचास साथ हजार तक उस्ताद की सेलरी होती है और एक और चीज इसमें अच्छी होती है दूसरे लोगों से पूछा है इसमें जैसे ट्रक जादा तो चलता नहीं है कभी खड़ा भी रहता है तो जब भी सेलरी पर्मनेंट मिलती है तो बहुत तो जो मुहिने खड़ा रहा दूसरे पर और आप यहां पर हैं तो आप परी में लगे हुए अभी तो में आप किसी सोर्स आय था या डायरेट आगए थी नहीं में आयो था मेरा चंच है हाँ वह पहले चलाते थे तो उन्हें के संपर से आया यहां प्राइश करने आये है तो एलफराई करते प्रेटरी अभी तो मेरा खापी के अठारे अजार सेलरी मिलता है पहले मिलता था पंद्रे अजार मिलने लगा इसका भी काम हम धेरे दिने सीफ रहा हूं अगर इसका ड्राइबर बन गया था आपके तो पजास थाइट अजार कई दी गए लाख रुपया जाएगा इसमें अच्छा माइनो माइनो घरों से दूर रहते हैं हम लोग आप ही चलाते हैं हमारी दूसरी गाड़ी आपके दूसरी गाड़ी है लेकिन इसमें एक फाइदा अब दीरे दीरे चलाना पड़ता होगा इसको इसको तो आप माल जा रहा है ना अब पैदल लेकि इसको जा सकते हो हां मैंने देखा है ना वाई 200-300 टन यह माल लेकर जाता है तो लेकिन उसमें दूरगटने के चांसे बिल्कुल कम रहते हैं कम रहता है सबसे अपना मतलब क गाड़ी के मामिले में नंबर उन गाड़ी है सलो भी चलती है दूरगटना का कोई तिकन है दूरगटना क्योंकि आराम से चलने का इसको फूल सेप्टी भी मिलता है हम लोग को कोई जरूदत वड़ता है अगर रोड भूल गया तो उसके लिए भी अकर बोल लिया जाएग दोदर से करमचारी आएगा आड़ी पास करवाएगा अच्छा एसे की शिटी में घुसना है तो फूदर भी संपर्क करेंगे थाना को तो उदर से करमचारी आएगे सीटी पास करवाएगे आपको पता है इसका बहड़ा क्या होता है यह पता है है जैसे मेरे कहल से दो सो यह तीन सो किलिमेट्र के इसका एक लाग रुपर बड़ा बंजाता है उससे दो नहीं न यह ज learnt घ्रता रह correlated ऑफ यह को आप महीं कि सब्सक्रon most इसका खाचा अलग है अभी एकक्स किलो मेटर पो इसका एक्षो तीश किलो मेटर पर तेल चाहर का ना अरे बापरे और खर्चा अलग है यह तरका पुली शुली इस मिलते हैं आए लेदो आजार पान्सों कोई आजार ले ले लिए कोई दो सो ले लिए इसे ही मतलब खर्चा बेड़ जाता है तो मतलब जो इंसान धाई करोड इसमें लगा रहा है तो जाइड सी बात है कमा भी रहा होगा तो कंपनी माली लगाते हैं ट्रांसपोर्टर ही लगाते हैं वह इतना लगा रहा है किन में आदमी कमाने के छो तुकि यह वाले जो ट्रक थे इनकी एक लागा सियसी अधर किस्ट बन जाती है इन लोगों को बनने का इसका भारा भी बनता है जो लेता है गाड़ी तो उसके पास उतना पईशा होता है उसके पास से अपना कुछ पैशा उत्ति हैता है नोट का राजा कहलाभा ता है अदो के लोट कर आजा है आम इंसान से उसको नोक्री मिल सकती जिसे भाई की फेचाने चाचा चलाते थे तुवा आगए अगा जैसे कोई क्या है प्रवार कि अरफ दो जादा आए तब शुटा टर्निंग पढ़ गया है तिसे लिए काड़ना पड़ता है और आप पीछे से अट्वी डाल देगा लेकर चला जाएगे तो आप टीन साल हो गया है आपको किटना साल हो गया आपको 11 साल भाई को तीन साल हो गया तो वा काम करेंगे अपनी पल्टी दी अपना मन का काम करेंगे अच्छा ऐ मारे मालिक का जितना चलाना छलाते हैं थे खड़ा काता है अच्छी लगी ड्राइवर लाइन अच्छी है मंगर यह रस्ता में परिसान करते हैं लोग अच्छा यह तो आपको 11 साल का अनुव है और आपका 3 साल है मेरे देश की सबसे पहली टांग है यह ड्राइवर लोग राइवर ना रहेगा तो सरकाह तक नहीं चल सकती है तो और अपना घा छोड़ेगा मैनो मैनो साल अब यह भाई है अगर एग 500 किलिमीटर कराउं ने मिल साथ ले पहें वह जाता है यह बात तो बहुत हाम आपका क्या साथ तज़ुर्वारा तीन साल मेरा तीन साल का बहुत अच्छा थैसी लिए पैसा और खाना प्रिने के लिए होई जाता तर गर पाईसा अगूर्वया नहीं भीज़गा तो यह टाइल लाइन में घेए तो अ तो वो भी सिख गया था काम, वो पूरा अंगुरी में नाकोक में घरता जाता था ने, उससे बीमारी का घर आता था, इसलिए वो छोड़ दिया, तो मेरा चाचा मेरे को फोन की, कहा आप आया, आजा, मैं बोला ठीक हमें आता हूं, जी, जी, तो आया तो उसके बास से वे खल से ड्राइबर के पास किया, उसके बाद आप अपरेटरी चांस मारा, अच्छा, तो फिर ऐसे करके आप यहां तक पहुच गए, तो बहुत है, आपने तो सही लाइन पकड़ दी, भाई, अभी यहां तक आया, कुछ दिन में आप अभी आए, बिल्कुल, बिल्कुल, मैनत क जुच पर यहां पर बेट जाया है, हमसे यहां अभी पहुत है वाई इस ट्रक कुछ भी आओ, अपने बागी थ्रक में थोड़ा सा और अब यहां, पैसा पेसा पर तो खर नहीं है, जाय करूड, यहां पैसा लाइन द्ट्रक पैसा लाइ, इस भाएक सुन सकते हैं, यहां, यहां चावी बताइए चावी के चावी बड़ी अच्छी है इसकी खुली तो बाद तो हो गई आपका नाए कुछ तो औही हो गया चावी है तो कम की ओगे चावी तो नहीं चावी का सिंसर वाली चावी है कि चालू होने में टाइम लेता है थोड़ा सा नहीं हो देखाएगा ना तभी नई फ्टाट करें अच्छा कि अच्या वह ब्लब कोई वाइबरेशन नहीं कोई कुछ नहीं कार जैसा साउंड आ रहा है सुगून वाला साउंड आ अब डायेट इसको न्यूट्रल पर करा और ब्रेक दबा के ने पर दबाकिन नीट्रल पर करें दिरे दिरे ब्रेक छोड़ेंगे अपने आप आगे बढ अब वाइए अमने आपको ट्रक बीबता दिया पूरा यह ट्रक बड़ा शांदार बहुत ही जबादस थे यह पावर विंडो इसके अभी काम निकार रहे है के अच्छा कर रहे है यह पावर विंडो भी है उसमें पतला बहुत ही जाधा फैसिलीटी वाले ट्रक इसको चलाने नाम कुछ नाम बुल गाए वाई क्या नाम है इस वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना आपके चनल को सब्सक्राइब करना ता कि इसी वीडियो साथ को रेगुलरली देखने को मिलते रहें थाएंक तो मच गाइस पर वचिंग दा वेडियो